बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की हमारी रेसिपी है ChineseChickenVegetableRice. इसके लिए हमें चाहिए तीन कप चावल, आधा घंटा भिगोकर रख दें। एक कप चिकन छोटे क्यूब्स में कटा हुआ, दो अदद अंडे। सब्जियां जो हमें चाहिए उनमें एक कप बारीक कटी हुई गाजर, एक कप बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, एक कप बारीक कटी हुई बंद गोभी, हरी प्याज हमें आधा कप चाहिए, दस से बारह पीसेस लहसुन के और एक मीडियम साइज़ की प्याज। नमक वन टीस्पून, काली मिर्च one teaspoon, chilli flakes one teaspoon, paprika powder one teaspoon, ketchup three tablespoon, सिरका two tablespoon, soya sauce two tablespoon और चिली सॉस टू टेबलस्पून। सबसे पहले हम चिकन को मैरिनेट करेंगे। चिकन को एक बाउल में निकाल लें। अब इसमें नमक शामिल कर दें। पिसी हुई काली मिर्च शामिल कर दें। चिली फ्लेक्स शामिल कर दें। पेपरिका पाउडर शामिल कर दें। One tablespoon white vinegar, one tablespoon soya sauce और वन टेबलस्पून चिली सॉस शामिल करके इसे तकरीबन आधे घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रख दें। चावल को हमें तकरीबन 80% तक पका लेना है।
इन्हें ओवर कुक नहीं करना। जब चावल पक जाएं तो इन्हें छान लें और थोड़ा ठंडा कर लें। एक पैन में तकरीबन आधा कप ऑयल डाल दें। जब ऑयल थोड़ा गर्म हो जाए तो इसमें लहसुन का पेस्ट शामिल कर दें और तकरीबन एक मिनट तक इसको भून लें। आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। तकरीबन एक मिनट पकाने के बाद इसमें चिकन को शामिल कर दें। आप चिकन को जितना ज़्यादा टाइम के लिए मैरिनेट होने के लिए रखेंगे उसका उतना अच्छा टेस्ट आएगा। कम अज़ कम आधा घंटा ज़रूर रखिए। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। चार से पाँच मिनट में चिकन गल जाएगा। जब चिकन अच्छी तरह से गल जाए तो इसमें केचप शामिल कर दें। फ्लेम हाई रखें और इसमें सारी सब्जियां शामिल कर दें। बारीक कटी हुई गाजर, बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, बारीक कटी हुई प्याज, बारीक कटी हुई बंद गोभी शामिल कर दें और इसे हाई फ्लेम पर एक मिनट तक पका लें।
सब्जियों को तकरीबन एक मिनट पकाने के बाद किसी बड़े बर्तन में शिफ्ट कर दें। इसे मिक्स करने में थोड़ी आसानी हो जाएगी। अब जो चावल हमने उबाल कर रखे हैं उन्हें सब्जियों में मिक्स कर दें। और एक से दो मिनट तक हाई फ्लेम पर पका लें। फ्राई पैन में एक टीस्पून ऑयल डाल दें। अंडों को मैंने अच्छी तरह से फेंट लिया है। इसकी हमें एक प्लेन ऑमलेट बनानी है। इसे अच्छी तरह से फैला लें और दोनों साइड से पका लें। जब ये पक जाए तो इसे किसी बोर्ड पर निकाल लें और ऊपर थोड़ी सी केचप लगाकर इसे इस तरह से फोल्ड कर लें। अब इनके इस तरह से पीसेस कट कर लें। जो हमारी डेकोरेशन के लिए काम आएंगे। आप ये रेसिपी ज़रूर बनाइएगा और अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चावलों को डिश आउट कर लें। इसके ऊपर थोड़ा सा ग्रीन अनियन बारीक कटा हुआ डाल दें। और इसकी अच्छे से डेकोरेशन कर लें। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।